हेलो साथियों, नमस्कार। बहुत दिनों से इस बात पे विचार कर रहे थे हम सब लोग और बहुत सारे लोगों ने बोला भी कि Exam Drishti के नाम को बदल दिया जाए, क्योंकि ये नाम थोड़ा मिलता जुलता है drishti IAS से। तो इस नाम को बदलने की बात चल रही है और बहुत सारे लोग कह रहे थे, आप लोग भी सजेस्ट कर रहे थे, कई सारे स्टूडेंट ने भी सजेस्ट किया। तो अब ये जिम्मेदारी आप लोगों पर है कि अब आप लोग नाम सजेस्ट करेंगे। ये नाम यदि आप सजेस्ट करते हैं तो आपको एक विशेष इनाम मिलने वाला है, वो मैं बताऊंगा अभी, लेकिन मैं कंडीशन बता देता हूं कि नाम कैसा होना चाहिए। पहली बात, हमें कोशिश ये करनी है कि नाम केवल एक शब्द का हो और छोटा हो। इंग्लिश और हिंदी दोनों चलेगा, किसी का भी नाम हो कोई दिक्कत नहीं। एक से ज्यादा नाम आप सजेस्ट कर सकते हो। यदि आपका नाम चयनित होता है, यदि आपका नाम चुना जाता है, तो आपके लिए एक यूपीएससी के बैच का सब्सक्रिप्शन फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, पहली बात है ना। और जिसकी कॉस्ट, जो फाउंडेशन कोर्स, फाउंडेशन कोर्स होगा उसकी कॉस्ट लगभग लगभग पचास हजार की होगी। वो बैच आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, है ना, फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। इसमें आपको प्रीलिम, मेंस, इंटरव्यू की complete preparation free of cost होगी इस बैच में। प्लस आपको तुरंत जैसे ही आप नाम सजेस्ट करे, करोगे और आपका नाम यदि चयनित हो जाता है या चुना जाता है, तो ऐसी स्थिति में आपको तुरंत ग्यारह सौ रुपए, ग्यारह सौ रुपए है ना, ग्यारह रुपए नहीं, ग्यारह सौ रुपए आपको ट्रांसफर कर दिए जाएंगे आपके अकाउंट में, ठीक है। आपसे आपकी डिटेल लेकर के ट्रांसफर कर दिए जाएंगे ग्यारह सौ रुपए, ठीक। सो आपके पास ये मौका है ग्यारह सौ रुपए जीतने का भी और साथ साथ में यूपीएससी का एक आ, फ्री कोर्स जीतने का। लेकिन याद रखना है, एक और कंडीशन इसमें है कि आपके नाम, जो भी आप नाम सजेस्ट कर रहे हो वो नाम यूट्यूब पर अवेलेबल ना हो। तो इसलिए जब भी आप कोई नाम सजेस्ट करें तो इस बात को सुनिश्चित जरूर कर लें कि यूट्यूब पे वो नाम ना हो, है ना। स्पेशली कोई बड़ा चैनल तो बिल्कुल भी ना हो। हाँ, दो चार पांच सब्सक्राइबर वाला कोई चैनल है तो आप बता सकते हो, सजेस्ट कर सकते हो। तो यूट्यूब पर वो नाम नहीं होना चाहिए और आपको ये देख लेना है, ठीक है। और आपका नाम यदि चुना जाता है तो आपको पूरा पूरा यूपीएससी का बैच फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा पूरा, और उसके बाद आपको मिलेगा ग्यारह सौ रुपये तुरंत बिल्कुल कैश प्राइस आपके अकाउंट में। सो अब देखते हैं कितने लोग आप कमेंट करते हैं, कितने नाम आप सजेस्ट कर पा रहे हो। ये आप लोगों की जिम्मेदारी। अपने दोस्तों में इस बात को फैला दो, अपने सभी साथी लोगों को बता दो, जो भी नाम सजेस्ट करेगा उसके लिए ग्यारह सौ रुपये मिलेंगे। मान लो आपका नाम नहीं चुना जाता, आपके दोस्त का चुना जाता है, तो आप पार्टी कर लेना दोनों आप लोग आपस में मिलकर, है ना। तो इसीलिए एक दूसरे को सजेस्ट करके, शेयर करके आप इसको भेज दो और करते हैं, देखते हैं आप लोगों का नाम, और अगले तीसरे दिन हम इसको डिक्लेयर कर देंगे कि कौन सा नाम चुना गया है, ठीक है। इस इन नामों में से आपके कमेंट बॉक्स में से ही नाम होगा, याद रखना, आपके कमेंट बॉक्स में जो कमेंट करेंगे उसी में से नाम होगा। सो धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। और अच्छी बात तो है ना कि ये वो नाम आपके द्वारा दिया गया होगा, इसकी मेमोरी हमारी बनी रहेगी, आपकी और हमारा एक संबंध अलग तरीके का बनेगा, क्योंकि आपके द्वारा दिया गया नाम अब संस्थान का नाम होगा और आपके नाम से दिल्ली में एक, एक संस्थान चल रहा होगा, है ना, आप जो नाम सजेस्ट करेंगे। तो देखते हैं आप लोग जल्दी से नाम सजेस्ट कीजिए, क्या नाम सजेस्ट करते हैं। धन्यवाद।